हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यानी आज से मैं एक नया अध्याय शुरू कर रहा हूं आप सबके लिए, वो है टेस्ट सीरीज का अध्याय। ठीक है, इसी के ऊपर मैं बात करूंगा और ये टेस्ट सीरीज कैसा होगा, आपको कैसे तैयारी करना है, मेरा क्या अनुभव है, मैं BPSC निकाला हूँ, BPSC मेंस दिया हूँ, ठीक है, मेरा क्या अनुभव है इतने सालों में और कैसे टेस्ट की तैयारी करेंगे आप सब और कैसे एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे, इसके ऊपर मैं बात करूँगा। ठीक है, तो डेली सामान्य ज्ञान और समान विज्ञान टेस्ट अब आयोजित होगा हर रात नौ बजे कल से। अब कल से ही क्यों होगा, तो कल मेरा बर्थडे है, तो मैं सोच रहा था कि अपने बर्थडे के ऊपर कुछ ऐसा करते हैं जो आप सबके फ़ायदे के लिए काम में हो। ठीक है, तो इसके लिए मैं टेस्ट सीरीज शुरू कर रहा हूँ 8 नवंबर से, तो आप सब तैयार रहिएगा। तो मैं कुछ अपने जन्म दिवस पे ये करना चाह रहा था कि आप सबके लिए मैं मेहनत करना चाहता हूँ। ठीक है, आप सबके लिए जो भी प्रश्न पत्र बनेगा उसमें मैं पूरी ईमानदारी पूर्वक मेहनत करूँगा और आप सब उसको टेस्ट को अटैम्प्ट करेंगे। अभी हम सब जानेंगे कि आपको टेस्ट कैसे अटैम्प्ट करना है। ठीक है, तो बर्थडे होता है तो अलग-अलग तरीके से लोग सेलिब्रेट करते हैं। मैं सेलिब्रेट नहीं, विश्वास नहीं करता हूँ, क्योंकि जब तक आपके पास नौकरी नहीं है आपका सेलिब्रेशन नहीं होना चाहिए, मेरे अनुसार ये मेरा मानना है। ठीक है, हर एक मज़ा वाला काम जो है उसको छोड़ दीजिए, आप इंजॉयमेंट छोड़ दीजिए। ठीक है, अभी डेडिकेटेड होकर पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब आप जॉब हो जाएगा फिर आप जितने भी दिन जिएंगे उतने दिन आप केक काट लीजिएगा, बर्थडे बना लीजिएगा। ठीक है, हमारा बर्थडे बनाने का नज़रिया कुछ और है। मैं आप सबके लिए मेहनत करता हूँ, खुद मेहनत करता हूँ। ठीक है, तो आप सबके लिए मैं एक टेस्ट सीरीज शुरू करूँगा जो साल के 365 दिन चलेगा, लेकिन वो कैसे चलेगा अभी हम सब बात करेंगे। तो सबसे पहले ये सामान्य ज्ञान और समान विज्ञान पर आधारित टेस्ट होगा, यानी आपका जीके और जीएस का जो पोर्शन है वो मैं फिनिश करवाऊंगा एक एक करके। इवन मैथ भी कभी-कभी मैं टेस्ट लूँगा, संडे संडे मैं कोशिश करूँगा आप सबका एक एक घंटा क्लास लूँ। हर रोज़ रात 9 बजे ये टेस्ट का आयोजन होगा, यानी आपको याद रखना है कि 9 बजे टेस्ट का आयोजित होगा कल से, यानी 8 नवंबर से ये शुरू हो रहा है, कल से ही। ठीक है, तो कल से आप सब तैयार हो जाएंगे टेस्ट के लिए। अब कैसे टेस्ट होगा आगे जानते हैं। अब आपको टेस्ट कैसे अटेम्प्ट करना है ये इंपॉर्टेंट है। देखिए, टेस्ट कैसे लिया जाता है, कहीं से भी कुछ भी पढ़ने से आपका एग्जाम निकलने वाला है नहीं। अगर आप bihar SSC, बिहार दरोगा की एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आप बिहार पुलिस सिपाही का क्वेश्चन सॉल्व करके एग्जाम नहीं क्रैक कर लेंगे, सिंपल सा बात है। अगर आप bihar SSC और बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं और आप BPSC का प्रश्न पत्र देखेंगे और उससे डर जाएंगे कि ये नहीं बनने वाला है, तो वो नहीं ही बनेगा, क्योंकि वो उस एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग टू तैयार किया ही नहीं गया है। तो बहुत सारे मैं देखता हूँ कि बहुत सारे क्वेश्चन एक ही वीडियो में आ जाते हैं कि आप सभी दे सकते हैं, civil code, Bihar police, BPSC, बिहार दरोगा, bihar SSC, लग रहा है खिचड़ी पक रहा है। तो ये सब जो है ये सब इससे बचना पड़ेगा आप सबको। टॉपिक वाइज तैयारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं समझता हूँ। BPSC का कुछ लेवल और होगा, दरोगा का कुछ लेवल और होगा, बिहार पुलिस कांस्टेबल का कुछ लेवल और होगा। तीनों का सिमिलर प्रश्न पत्र नहीं हो सकता है, ये बात आप जान लीजिए। ठीक है, तो मेरा टेस्ट लेने का नज़रिया ये रहेगा कि डेली सुबह आठ बजे टेलीग्राम चैनल पर होमवर्क मिलेगा आपको। मैं इसके लिए यूट्यूब पे वीडियो नहीं बना पाऊंगा, हमारे पास थोड़ा समय का अभाव है। तो डेली सुबह आठ बजे हमारे टेलीग्राम चैनल पर होमवर्क मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके अलावा ये नाम देख लीजिए, honest rn Shiksha नाम है टेलीग्राम चैनल का, आप ज़रूर वहाँ ज्वाइन कर लें। आठ बजे मैं आपको होमवर्क दूंगा और रात नौ बजे मैं बोल ही दिया कि टेस्ट लूँगा, ठीक है। तो हर रोज़ दिए हुए टॉपिक से टेस्ट होगा। इसके अलावा टेस्ट किसका होगा ये इसके ऊपर भी अभी हम सब बात करेंगे। तो अभी फिलहाल bihar SSC और बिहार दरोगा का टेस्ट का आयोजन होगा। इसके अलावा बिहार सिपाही का भी एग्जाम होने वाला है, तो उसका भी टेस्ट का आयोजन करूंगा मैं। तो बिहार दरोगा और bihar SSC की जहाँ तक बात है तो इन दोनों में जीके सिमिलर पूछेगा, जीके और जीएस एक समान पूछेगा, दोनों एक लेवल का एग्जाम है, तो इन दोनों का कंबाइंड टेस्ट हो सकता है। लेकिन अभी मैं इसमें 70 BPSC अगर डाल दूं तो फिर वो अलग हो जाएगा, क्योंकि 70 BPSC का क्वेश्चन का लेवल और दरोगा के क्वेश्चन के लेवल में धरती और आसमान का अंतर है, इतना आप समझ लीजिए। उसी प्रकार bihar SSC और दरोगा का क्वेश्चन पेपर और बिहार कांस्टेबल यानी जो सिपाही वाला आया है, इन दोनों के क्वेश्चन में धरती आसमान का अंतर है। तो इस पैटर्न को आप समझना पड़ेगा आप सबको कि टॉपिक तो वही रहेगा लेकिन टेस्ट कैसे देंगे वो अलग बात हो जाती है। टॉपिक मैं सेम दूंगा, जैसे मैं आज दिया यूरोपीय कंपनी का आगमन, तो आपके बिहार पुलिस वाले जो एग्जाम देंगे यानी सिपाही वाले, उसके टेस्ट में अलग लेवल का क्वेश्चन रहेगा और दरोगा और bihar SSC वाले में अलग लेवल का रहेगा और 70 BPSC वाले में अलग लेवल का रहेगा, ठीक है। 70 BPSC वाला का टेस्ट अभी मैं नहीं लेने वाला हूँ क्योंकि अभी एग्जाम बहुत दूर है। अभी उसके लिए मैं एनसीईआरटी सीरीज शुरू किया हूँ, आप सबको पता है, एनसीईआरटी इकोनॉमिक्स, एनसीईआरटी साइंस और एनसीईआरटी ज्योग्राफी। आप उस सीरीज को पकड़ के रखें, दो तीन महीने के बाद वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद मैं एनसीईआरटी सीरीज का टेस्ट भी लूँगा आप सबसे, तो वो जब आप दे देंगे उसके बाद जब एग्ज़ाम बचेगा सितंबर में होगा अगले साल, तो उसके दो तीन पहले, दो तीन महीने पहले मैं 70 BPSC के टेस्ट का आयोजन करूंगा, ठीक है। तो ये बात हुआ टेस्ट कैसे देना है। सुबह आठ बजे टेलीग्राम चैनल पे होमवर्क मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का नाम आप जान लीजिए, honest rn Shiksha है। आप वहां से जाकर के होमवर्क देखेंगे, आप याद करेंगे डेडिकेट होकर, रात में आप उसका टेस्ट देंगे। I hope कि इतने कॉन्सेप्ट आप सब समझ गए होंगे। रिसेंट एग्जाम का टेस्ट होगा, रात नौ बजे होगा। इस टेस्ट का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, उसमें कोई कॉस्टिंग नहीं लग रहा है। आप आराम से उसको पीडीएफ को निकाल करके वापस से भी टेस्ट दे सकते हैं। ये टेस्ट डेली आपके एग्जाम से पहले आपको गलती ठीक करने का मौका देगा। मैं इस, इस हिसाब से क्वेश्चन सेट करूंगा जो आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग टू हो। तो जहाँ पे आप गलती करेंगे, जिस टॉपिक में आप कम नंबर लाएंगे, उस टॉपिक को सही करने का आपके पास बहुत ज़्यादा मौका रहेगा। यही टेस्ट करवाता है, इसको बोलते हैं आत्म मूल्यांकन करना। इसमें कोई डर नहीं लगता है, कम आया तो इसको ठीक किया जा सकता है। अगर आपको बीमारी पता नहीं चलेगा तो फिर आप उसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे, मेन बात यही है। तो ये प्रोग्राम है। इसके अलावा प्लेलिस्ट का नाम आप जान लीजिए।
एक मैं प्लेलिस्ट आपका बना दिया हूँ, उसमें ये सारे वीडियो जाएंगे। टेस्ट अवेलेबल होगा यूट्यूब पर, बिल्कुल फ्री, फ्री ही रहता है यूट्यूब पर। प्लेलिस्ट का नाम है डेली सामान्य ज्ञान जीके और समान विज्ञान जीएस टेस्ट रात 9 बजे से, ठीक है। ये प्लेलिस्ट का नाम है। ये वाला प्लेलिस्ट में आप जा करके हर एक दिन का आप वीडियो देख सकते हैं। ये रिकॉर्डेड वीडियो रहता ही है, आप आराम से हर दिन टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। तो ये DAILY Test होगा आपका और रात के 9 बजे होगा और आप डेली स्कोर भी मुझे बताएंगे। और फिर अगर कोई भी दिक्कत होगा, कोई भी क्वेरीज होगा तो क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। हमारे TELEGRAM CHANNEL को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे सुबह से होमवर्क मिलेगा। तो कल का जो होमवर्क है वो सुबह मिल जाएगा आपको 8 बजे और रात में टेस्ट होगा। तो मैं अपने बर्थडे के अवसर पर आप सबके साथ मेहनत करूंगा और आप सबको सही राह तक पहुंचाऊंगा और जो भी आपको दिक्कत होगा वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कर लीजिएगा। Thank you so much, take care and bye bye.